जय हिंद दोस्तों, Vanshika all job Hindi channel में स्वागत है। दोस्तों, एक और वैकेंसी निकल के आई हुई है, जो कि इसके पहले आप लोग को वीडियो में जैसे शॉर्ट नोटिस आया था, ऑफलाइन स्टार्ट नहीं हुआ था, तो उसके पहले आप लोग को बता दिए थे। तो दोस्तों उसका ऑफलाइन स्टार्ट हो गया है, फॉर्म भरना डेट स्टार्ट हो गया है। तो आप लोग जल्दी से जाइए, फॉर्म भर के आप लोग जल्दी से छोड़ दीजिए, डेट से पहले आप लोग छोड़ दीजिए। तो आप लोग को पहले बताया था हेड क्वार्टर सेंट्रल कमांड लखनऊ में वैकेंसी निकली हुई है, यानी आर्मी की वैकेंसी निकली हुई है। Head head quarter central command Lucknow vacancy 2022 में निकली हुई है। जो वीडियो हम बताए थे दोस्तों, उस वीडियो को आप लोग पहले वाला वीडियो भी देख लीजिएगा। इसमें कुछ इन्फॉर्मेशन आया हुआ है जो कि ये आप लोग को बता देते हैं दोस्तों। तो आप लोग वीडियो को स्किप मत करिए दोस्तों, वीडियो को आप लोग अंत तक देखिए दोस्तों। आप लोग स्किप कर देते हैं, आप लोग को समझ नहीं आता है, फिर दोबारा आप लोग कमेंट करते हैं। ठीक है दोस्तों, आप लोग को शॉर्ट नोटिस जो आया हुआ है आप लोग को दिखाने जा रहे हैं। तो दोस्तों आप लोग को शॉर्ट नोटिस दिखाने जा रहे हैं। Head quarter central command Lucknow vacancy 2022 में निकला हुआ है। काफ़ी अच्छी वैकेंसी है दोस्तों। इसके पहले वीडियो में आप लोग को बताया था कि हेड क्वार्टर सेंट्रल कमांड लखनऊ में वैकेंसी निकल चुकी है। तो दोस्तों आप लोग बता दें उसका फॉर्म ऑफलाइन भी डेट ऑफलाइन भरना भी स्टार्ट हो गया है। तो आप लोग जल्दी से जल्दी करके आप लोग फॉर्म भरना शुरू कर दीजिए। तो कुछ इन्फॉर्मेशन है इसमें बता देंगे, अधिक जानकारी के लिए जो अगला वीडियो बनाए थे उसमें आप लोग देख लीजिएगा। डिपार्टमेंट बता दें तो हेडक्वार्टर सेंट्रल कमांड लखनऊ में वैकेंसी निकली हुई है, काफ़ी अच्छी वैकेंसी निकली हुई है। पोस्ट का नाम बता दें तो हेल्थ इंस्पेक्टर वाशरमैन में वैकेंसी निकली हुई है। टोटल वैकेंसी बताएं तो सैंतालीस पोस्ट निकला हुआ है। आप लोग का फॉर्म अप्लाई यानी फॉर्म ऑफलाइन स्टार्ट हो चुका है दोस्तों। तो इकतीस सात दो हज़ार बाईस से यानी आज ही, आज से ही आप लोग का ऑफलाइन ऑफलाइन भरना फॉर्म स्टार्ट हो गया है। फॉर्म का जो लास्ट डेट है बारह नौ दो हज़ार बाईस से, फॉर्म का जो लास्ट डेट है दोस्तों बारह नौ दो हज़ार बाईस तक आप लोग भर सकते हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो हेल्थ हेल्थ इंस्पेक्टर के लिए दसवीं पास होना चाहिए, यूनिवर्सिटी या बोर्ड से होना चाहिए। उसमें दोस्तों आप लोग को सैनिटरी इंस्पेक्टर का कोर्स सर्टिफिकेट भी होना चाहिए। और दोस्तों आप लोग को बता दें वाशरमैन वाशरमैन की एक वैकेंसी निकली हुई है, दसवीं पास होना चाहिए, ट्रेड में जानकारी आप लोग को होना चाहिए, यानी मिलिट्री कपड़ा साफ करने का जानकारी भी होना चाहिए। और दोस्तों आप लोग को बता दें एज काउंट, एज काउंट की बात करें तो बारह नौ दो हज़ार बाईस से आप लोग अपना एज निकाल लीजिएगा दोस्तों। आप लोग को पहले तो ये बता दें हेल्थ इंस्पेक्टर में जनरल का 18 से 27 वर्ष का कैंडिडेट आवेदन कर सकता है, ओबीसी 18 से 30 वर्ष का कैंडिडेट आवेदन कर सकता है, एससी एसटी का कैंडिडेट 18 से 32 वर्ष का कैंडिडेट आवेदन कर सकता है दोस्तों। और दोस्तों वाशरमैन में जो कैंडिडेट आवेदन करेंगे 18 से 25 वर्ष का कैंडिडेट आवेदन कर सकता है। और ओबीसी में 18 से 28 वर्ष का कैंडिडेट आवेदन कर सकता है। एससी और एसटी में 18 से 30 वर्ष का कैंडिडेट आवेदन कर सकता है। और दोस्तों एज काउंट कैसे निकालना है आप लोग को ये भी बता देते हैं। दोस्तों पहले आप लोग लास्ट डेट लास्ट डेट लिखिएगा, जैसे बारह नौ दो हज़ार बाईस। एग्जाम्पल में एक हम एग्जाम्पल में दोस्तों किसी का डेट ऑफ बर्थ हम रख लेते हैं, जैसे तीन सात उन्नीस सौ पंचानवे। तो आप लोग को ऐसे निकाल देना है दोस्तों। यहाँ से आप लोग हासिल लेंगे तो बारह हो जाएगा, बारह में से आप पाँच निकालेंगे सात बचेगा, यहाँ बचा ग्यारह, ग्यारह में से नौ निकालेंगे दो बचेगा, यानी सत्ताईस ईयर्स हो गया, सत्ताईस साल हो गया। यहाँ बचा नौ, नौ में से सात जाएगा दो निकलेगा, बारह में से तीन जाएगा नौ, यानी दोस्तों <coughs> सत्ताईस साल दो महीना, सत्ताईस साल दो महीना नौ दिन हो रहा है। तो आप लोग को एज काउंट ऐसे निकाल लेना है दोस्तों। अपना एज ज़रूर निकालिएगा दोस्तों। अगर आप लोग का ओवर एज हो जाएगा तो आपको फार्म आप लोग का निरस्त हो जाएगा, पैसा भी सौ रुपया नुकसान जाएगा दोस्तों। और आप लोग को बता दें, आप लोग को जो आवेदन शुल्क मांगा गया है सौ रुपया शुल्क मांगा गया है। तो only OBC general EWS candidate ही सौ रुपया फीस लगा है, जो कि पोस्टल आर्डर थ्रू लगा है। पोस्टल आर्डर जो है दोस्तों वो पोस्ट ऑफिस पर मिलता है। तो आप लोग को बता दें, पोस्टल आर्डर जो आप लोग लेंगे, पोस्टल आर्डर के ऊपर आप लोग एड्रेस लिखेंगे, in favour in favour of officer commandant command hospital central command Lucknow. आ, ये आप लोग पोस्टल आर्डर के ऊपर लिखेंगे। एससी और एसटी का फ्री है, यानी एससी और एसटी का एक भी रुपया नहीं है। डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड दोस्तों हल्का फुल्का थोड़ा खांसी आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं। डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड की बात करें, डॉक्यूमेंट आप लोग को क्या क्या लगाना है, यानी डॉक्यूमेंट फॉर्म भरते समय क्या क्या आप लोग को संकलन करना है, ये भी आप लोग को बता दें दोस्तों। वीडियो अंत तक देखिएगा क्योंकि समझ नहीं आएगा, फिर आप लोग परेशान होंगे, कमेंट करेंगे। तो डॉक्यूमेंट आप लोग को बता दें, ओनली सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए। सेल्फ अटेस्टेड का मतलब होता है स्वयं अपने से प्रमाणित करना है, यानी दोस्तों आप लोग का जो नाम होगा वही अपना हस्ताक्षर कर देना, उसी को सेल्फ अटेस्टेड बोलते हैं। आप लोग को send form the by registered post and speed post only. आप लोग को दोस्तों जो आप लोग फॉर्म भर के यानी आप लोग पोस्ट ऑफिस द्वारा छोड़ेंगे, वहाँ तक सेंड करेंगे, भेजेंगे, तो ओनली रजिस्ट्री होना चाहिए, नहीं तो ओनली स्पीड पोस्ट द्वारा ही भेजना है आप लोग को। आप लोग को बता दें एजुकेशन सर्टिफिकेट, एजुकेशन सर्टिफिकेट दसवीं का जो मांगा गया है दोस्तों, तो दसवीं का आप लोग का सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए। और सैनिटरी इंस्पेक्टर कोर्स सर्टिफिकेट वो भी सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए। कास्ट सर्टिफिकेट एससी हो या एसटी हो, ए बी सी, ओ बी सी हो, उसका भी सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए। और दोस्तों बता दें, दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आप लोग का लगेगा और एक्सपीरियंस अगर आप लोग के पास है तो सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए।
और दोस्तों बता दें postal order shall be issue date जो है, पोस्टल ऑर्डर आप लोग का इशू, यानी जो आप लोग पोस्टल ऑर्डर सौ रुपया का लेंगे आप लोग, जो इशू होगा इशू आप लोग का होना चाहिए after the offline start date, यानी जब आप लोग का आज से ही डेट स्टार्ट हो गया है ऑफलाइन भरना, तो आज ही का पोस्टल ऑर्डर होना चाहिए, उसके पहले का नहीं होना चाहिए। और आप लोग को बता दें डोमिसाइल सर्टिफिकेट यानी निवास प्रमाण पत्र आप लोग का जो होना चाहिए वो भी सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए। सारा कुछ डॉक्यूमेंट फिट करने के बाद, संकलन करने के बाद आप लोग को कहाँ भेजना है ये भी बता दें। फॉर्म सेंडिंग एड्रेस आप लोग को बता दे रहे हैं दोस्तों, to the commandant command hospital central central command Lucknow UP आप लोग को भेजना है, जो कि पिन कोड है बाईस छः सौ दो। एक बार और दोस्तों बोल दे रहे हैं two two six double zero two, आप लोग इसी पर भेजना है। जो भी जानकारी लेना होगा, फार्म भरने में दिक्कत होगी तुरंत आप लोग कमेंट करिएगा, तुरंत उसी पर वीडियो आप लोग को एक बनाया जाएगा कि कैसे फार्म भरा जाएगा। तो दोस्तों Vanshika all job Hindi channel को सब्सक्राइब करिए ताकि जो भी वैकेंसी हो इस चैनल के माध्यम से पता चले। धन्यवाद दोस्तों।